हेलो स्टूडेंट्स, व्हाट्सअप, कैसे हो सभी। आज क्लास नाइन्थ का लेक्चर हम डिस्कस करेंगे और हमारा टॉपिक है ACCELERATION के। ACCELERATION क्या होती है, टाइप्स ऑफ ACCELERATION हम बात करेंगे आज के टॉपिक के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ACCELERATION। तो व्हाट इज़ ACCELERATION? ACCELERATION क्या होती है? आपने देखा होगा अक्सर को हम कहते हैं व्हीकल्स के अंदर एक्सीलेटर प्रेस करना। तो क्या मतलब होता है एक्सीलेटर को प्रेस करने का? जब भी कभी हम एक्सीलेटर देते हैं या एक्सीलेटर कम करते हैं तो क्या नोटिस किया आपने, हमारी velocity या स्पीड कभी कम हो जाती है, कभी क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है। इट मीन्स एक्सेलरेटर जो डिवाइस है वो किस काम आता है, वो आता है velocity को चेंज करने में। ACCELERATION जो है किसको चेंज करती है, velocity को चेंज करने के लिए काम आती है। तो इट मीन्स हम क्या डिफाइन करते हैं, ACCELERATION क्या होता है, rate of change of velocity। किस तेज़ी के साथ, किस टाइम के साथ हमारी जो है velocity बदल रही है, इसको हम क्या कहते हैं, ACCELERATION। तो ACCELERATION की डेफिनेशन क्या है, ACCELERATION of a body is defined as the rate of change of velocity with time. तो क्या डेफिनेशन बनी, ACCELERATION of a body is defined as the as the rate of change of velocity with time. Time के साथ साथ जो velocity का बदलना, उसी बात को हम कहते हैं, ये क्या है हमारे पास स्टूडेंट, ACCELERATION होती है। अब ACCELERATION का जो फार्मूला वो क्या बना, ACCELERATION का फार्मूला बन जाएगा हमारे पास, ACCELERATION का फार्मूला बना change in velocity divide by time. Okay, तो ये वाला फार्मूला जो है ये है ACCELERATION का formula. In term of velocity हम किस तरीके से ACCELERATION को कैलकुलेट कर सकते हैं, तो velocity में कितनी चेंज है और कितने टाइम में वो चेंज आई, तो इन दोनों की जो रेशियो है वही हमें क्या देती है, ACCELERATION देती है हमें स्टूडेंट। ओके, अब अगर मैं बात करूं कि हमारी इनिशियल velocity कुछ थी, फाइनल velocity कुछ थी, तो चेंज इन velocity कितनी आई, फाइनल माइनस इनिशियल। तो चेंज इन velocity हम किस तरीके से निकालते हैं, तो आपको याद क्या रखना है, चेंज इन velocity किसके बराबर होती है, वो बराबर होती है final velocity minus initial velocity।
Final velocity minus initial velocity होती है। तो फार्मूला क्या बनेगा हमारे पास ACCELERATION का? फिर ACCELERATION बराबर किसके आ गई, फिर चेंज इन velocity किसके बराबर आ जाएगी? Final velocity minus initial velocity हो जाएगी, और डिवाइड किससे करना है आपको इसको? टाइम से, डिवाइड बाय टाइम। अब अगर हम लेट कर लेते हैं कि हमारी शुरू में velocity u थी, after some time, after time t के बाद velocity कितनी होगी? V हो गई। और बताइए अब ACCELERATION कितनी हो जाएगी। तो किस तरीके से मैं इसको लिखूंगा, अब देखो जल्दी, मैं यहाँ लिख रहा हूँ नीचे। अगर हम लेट कर लेते हैं if u be u is the u जो है u, याद रखना यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा अभी बाद में इक्वेशन ऑफ मोशन के अंदर u को हम इनिशियल velocity से ही डिफाइन करेंगे। तो u is the initial velocity, किसकी इनिशियल velocity है? ऑफ बॉडी की इनिशियल velocity है। U is the initial velocity of the body after time t, after time t, time t गुजरने के बाद क्या हो गया? The velocity become, the velocity increases या velocity change हो गई। द ऐसे लिखते हैं, the final velocity is v, the final velocity is v, यानी u बढ़कर कितना बन गया? V बनकर चला गया। तो अब बताइए चेंज इन velocity किसके बराबर आएगा? मैं ऊपर से ये रब करता हूँ। तो हमें ACCELERATION फाइंड करनी है। तो ACCELERATION का फार्मूला क्या है? ACCELERATION, अच्छा और चीज़ हम एक चीज़ बता दूं, ACCELERATION को डिनोट किससे किया जाता है? ACCELERATION is denoted by a, small a से हम इसको डिनोट करते हैं। ये बात आपने याद रखनी इस तरीके से। तो अब ACCELERATION का फार्मूला दोबारा से मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर, क्या है? ACCELERATION a बराबर होती है change in velocity divide by time taken. Time taken कितना? अच्छा सिंपल टाइम लिखो। अब ए किसके बराबर है? चेंज इन velocity क्या होगा? Final minus initial. Final velocity कितनी है? V माइनस इनिशियल velocity कितनी है? U, और डिवाइड किससे कर दिया हमने? टी से। इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं? ACCELERATION कैलकुलेट कर सकते हैं। मैं एग्जांपल कराता हूँ आपको इसकी। एग्जांपल है एक बॉडी है वो मूव कर रही है विद velocity, इनिशियल velocity कितना टू मीटर पर सेकंड की स्पीड से। आफ्टर टेन सेकंड उसकी velocity बिकम कितनी हो जाती है, इंक्रीज होकर टू मीटर से थ्री फोर मीटर चली जाती है। तो बताइए ACCELERATION कितनी आई बॉडी के अंदर, ठीक है। तो एग्जांपल देखो, एग्जांपल क्या है, let initial velocity of a body, initial velocity of a body कितनी है, two metre per second. After ten second, after ten second velocity increases, velocity increases to four metre per second. तो बताइए ACCELERATION कितनी आई, देन ACCELERATION कितनी होगी इसमें, then acceleration this is equal to v minus u, this is v, this is final velocity, this is u, this is initial velocity and this is time t. तो करिए वैल्यू पुट, क्या आएगा, four minus two divide by कितना आ जाएगा टेन, और अगर यूनिट भी लिखना है तो लिख सकते हो आप four metre per second minus two metre per second divide में क्या है सेकंड। तो क्या आ जाएगा फोर माइनस टू टू हो जाएगा, टू मीटर पर सेकंड हो जाएगा, डिवाइड में क्या है टेन सेकंड। तो डिवाइड करिए इसको, ये आ जाएगा one by five metre per second square हो जाएगा। ये सेकंड जब ऊपर जाएगा इसके साथ तो सेकंड इंटू सेकंड का बन जाएगा, सेकंड का स्क्वायर हो जाएगा। या एक्चुअल में ना ये डिवाइड में है ना, तो हम इसको मैं यहाँ पर भी लिख रहा हूँ सेकंड को, तो एक ही बात हो गई है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अगर ये डिवाइड का सिंबल है, ये बात याद रखनी है आपको। तो वन बाई फाइव किसके बराबर होता है, ज़ीरो पॉइंट फाइव के या ज़ीरो पॉइंट टू के? वन बाई फाइव होता है ज़ीरो पॉइंट फाइव के, ठीक है, सॉरी ज़ीरो पॉइंट टू ही होता है। मैं यहाँ पर चेक भी हम कर सकते हैं इस तरीके से, तो फाइव टू द टेन ही होता है, तो ज़ीरो पॉइंट टू पर सेकेंड का स्क्वायर। तो हमने ये क्वेश्चन कर लिया सॉल्व। वन पॉइंट फाइव होता है ज़ीरो पॉइंट टू के बराबर, हाफ होता है zero point two, one by five zero point two के बराबर होता है। अब ये थी ACCELERATION हमारे पास। अब बताइए मुझे कि ACCELERATION वेक्टर है या स्केलर है? ACCELERATION वेक्टर क्वांटिटी या स्केलर है? तो स्टूडेंट ACCELERATION जो होती है ये होती है एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। फार्मूला मैंने आपको बताया, एग्जाम्पल मैंने आपको बता दी। अब हम बात करते हैं यूनिट्स की। सबसे पहले ACCELERATION जो है ये कौन सी क्वांटिटी है? ACCELERATION is a scalar quantity, sorry ACCELERATION is a vector quantity. ACCELERATION कौन सी क्वांटिटी है हमारे पास? एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। अगर वेक्टर है तो it means it become zero भी हो सकती है, it becomes zero, negative and positive. ये कंडीशन है, ये हो सकती है इसके अंदर, ठीक है। अब यूनिट क्या होंगे इसके? Unit of ACCELERATION, तो है ACCELERATION के यूनिट निकालने के लिए क्या फार्मूला था? A equal to V minus U divide by T. अच्छा, ए के यूनिट, वी के यूनिट क्या थे? मीटर पर सेकंड। यू के भी क्या होते हैं? मीटर पर सेकंड। डिवाइड में क्या आएगा? सेकंड। मीटर पर सेकंड में से मीटर पर सेकंड यूनिट तो माइनस नहीं ना होते। एक्चुअल में मैं इसको सम करके ना सिंपल एक चीज़ लिखूंगा, वी के भी वही यूनिट, यू के भी वही यूनिट, तो ऊपर भी वही यूनिट आएंगे, नीचे क्या आएगा? Time T. एक्चुअल में ये इस तरीके से है, ये एस डिवाइड में है तो मैं ऐसे लिख देता हूँ इसको, तो ये आ जाएगा एस की पावर टू। तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर जो है ये यूनिट है किसके? ACCELERATION के यूनिट होते हैं स्टूडेंट। ठीक है, यहाँ तक हो गया। हम आगे बात करते हैं टाइप्स ऑफ ACCELERATION की। तो पहली टाइप ऑफ ACCELERATION है मैंने जो डिस्कस करनी है वो है यूनिफॉर्म ACCELERATION क्या होती है। टाइप्स ऑफ ACCELERATION में नंबर वन पर क्या है हमारे पास? यूनिफॉर्म ACCELERATION क्या होती है। तो अपने याद रखना है ऐसी ACCELERATION जिसमें velocity का बदलना सेम रहता है। velocity बदलती तो ज़रूर है, ये नहीं हम कहेंगे कांस्टेंट रहती है, बदलती है लेकिन इक्वल अमाउंट के साथ इंक्रीज होती है। कि ऐसी ACCELERATION जिसमें velocity का चेंज होना इक्वल अमाउंट में होना, यानी कि अगर फर्स्ट टेन सेकंड के अंदर वो फोर मीटर पर सेकंड बदली है तो नेक्स्ट के अंदर भी कितना बदलनी चाहिए, फोर मीटर पर सेकंड ही बदलनी चाहिए। यानी जो बदल रही है वो इक्वल अमाउंट में ही बदलनी चाहिए, तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम के अंदर। तो इसी बात को हम क्या कहते हैं, ये हमारी क्या है, एक्सेल यूनिफॉर्म ACCELERATION होती है। ठीक है जी, हम क्या कहते हैं, velocity का चेंज होना यूनिफॉर्म रेट के साथ क्या होता है, change in velocity with uniform rate. Simple आपने क्या याद रखना है यूनिफॉर्म ACCELERATION में, change in velocity with uniform rate, यानी एक जैसे रेट के साथ velocity का बदलना अगर हो तो हम क्या कहते हैं, वो क्या है, यूनिफॉर्म रेट के साथ अगर बदले तो हम क्या कहते हैं, कैसे ACCELERATION हो रही है, यूनिफॉर्म ACCELERATION हो रही है। तो नॉन यूनिफॉर्म क्या होगी, इसका अपोजिट होगा। नॉन यूनिफॉर्म क्या होगा, नॉन यूनिफॉर्म ACCELERATION। तो हम क्या कहेंगे, आप body is said to be non uniform ACCELERATION if its velocity change with non uniform rate. अगर velocity किसके साथ बदलती है, नॉन यूनिफॉर्म रेट के साथ बदलती है, तो हम क्या कहेंगे, वो ACCELERATION कौन सी है, नॉन यूनिफॉर्म ACCELERATION। तो change in velocity with non uniform Change in velocity with non uniform rate. Simple definition याद आपको रखनी है, कोई इतना मुश्किल नहीं है इसमें। नॉन यूनिफॉर्म रेट के साथ अगर ऐसा होता है तो वो ACCELERATION कैसी होगी, नॉन यूनिफॉर्म ACCELERATION होगी। एक टॉपिक इसमें और बचता है, वो है रिटार्डेशन क्या होती है, डिक्लेरेशन क्या होती है, वो भी एक टाइप है किसकी, ACCELERATION की। तो रिटार्डेशन किसे बोलते हैं हम, जब नेगेटिव ACCELERATION होती है, जब ACCELERATION की जो वैल्यूज है डिक्रीज़ करना स्टार्ट करती हैं तो हम कहते हैं ये ACCELERATION जो डिक्रीज़ हो रही है इसको बोलते हैं रिटार्डेशन होना। क्या होना? तो नेक्स्ट हमारे पास क्या, रिटार्डेशन क्या होता है। तो रिटार्डेशन क्या होगा हमारे पास, इसमें रब कर देता हूँ, ये याद रखना है। ACCELERATION वेक्टर क्वांटिटी है, इसके मैंने आपको यूनिट भी बता दिए अच्छे से, टाइप्स हम डिस्कस कर रहे हैं, अभी तक दो टाइप्स में देख लिए। एक थर्ड है उसको हम बोलते हैं रिटार्डेशन। क्या बोलते हैं, रिटार्डेशन। अब रिटार्डेशन क्या होता है, मैंने आपको बताया, जब भी वैल्यू डिक्रीज़ करे, क्या करे, ACCELERATION की वैल्यू जब डिक्रीज़ करती है तो हम क्या बोलते हैं, ACCELERATION जब नेगेटिव होती है तो क्या बोलते हैं, ये क्या हो रहा है, रिटार्डेशन हो रही है। क्या हो रही है? तो रिटार्डेशन का मतलब क्या है, वैल्यू ऑफ, या हम सिंपल बोलेंगे when ACCELERATION is decrease, when ACCELERATION decreases और और when value of ACCELERATION is negative. जब किसी बॉडी की जो ACCELERATION अगर वो क्या आ जाए, नेगेटिव आ जाए, is negative, तो उस वक्त हम क्या बोलेंगे, क्या हो रही है, रिटार्डेशन हो रही है। क्या हो रही है? तो हम सिंपल क्या कहेंगे, a body is said to be retarded if its ACCELERATION decrease. If its ACCELERATION decrease, अगर ऐसा हुआ, अगर ACCELERATION डिक्रीज होगी तो हम क्या बोलेंगे, बॉडी के अंदर क्या हो रही है, रिटार्डेशन हो रही है। तो इसका फार्मूला सेम है निकालने का, यूनिट भी वही, सब कुछ वही है, बट याद ये रखना है रिटार्डेशन एक्चुअल में हम नेगेटिव ACCELERATION को कहते हैं। जब ACCELERATION नेगेटिव हो जाती है तो हम क्या बोलते हैं, रिटार्डेशन हो रही है। अब एक दो एग्जांपल्स हम इसके ऊपर करेंगे इस टॉपिक के ऊपर, तो हमारी ACCELERATION कंप्लीट होती है यहाँ पर। एक दो मैं एग्जांपल आपको करवाता हूँ इसके ऊपर, फिर हम आज का टॉपिक को कवर करते हैं, अपना ख़त्म करते हैं यहीं पर। ओके, एग्जांपल्स।
एग्जाम्पल तो एग्जाम्पल में हम स्टार्ट कर रहे हैं। पहली एग्जाम्पल है कि क्वेश्चन कहता है, एग्जाम्पल नंबर जो है वो है कि एक ड्राइवर है, वो क्या करता है, कार की स्पीड को डिक्रीज़ करता है, या आप velocity भी कह सकते हो, कहाँ से कहाँ तक लेके जाता है। शुरू में होती है 25 मीटर पर सेकंड और कहाँ तक लेके डिक्रीज़ करता है उसको, ये डिक्रीज़ करके लेके जाता है 10 मीटर पर सेकंड तक, और कितने सेकंड्स के अंदर, 5 सेकंड्स के अंदर। तो बताइए इस बॉडी की ACCELERATION हमारे पास क्या होनी है, ठीक है। तो चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं हम। अब हम देखेंगे यहाँ पर रिटार्डेशन हुई है या ACCELERATION हो रही है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब हमें क्या क्या दिया हुआ है, शुरू में velocity कितनी थी, हमारा u कितना है, वो है 25 मीटर पर सेकंड। हमारा v कितना, फाइनल velocity कितनी हो जाती है, और कितने टाइम में 25 से 10 हुई, तो t कितना आ गया हमारा 5 सेकंड के बराबर आ गया। तो हमारी ACCELERATION कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी v minus u divide by t। v है 10 के बराबर माइनस u किसके बराबर है, 25 के बराबर। मैंने यूनिट बाहर लिख दिए दोनों के कंबाइन का, एक ही यूनिट है। टाइम के लिए क्या लिख दिया, 5 सेकंड। अब 10 में से 25 निकले तो माइनस का 15 आएगा, डिवाइड में क्या है 5 सेकंड, और यहाँ पर भी क्या मीटर बाई सेकंड हो जाएगा। 5 वन the five, five three the fifteen, minus three metre. S into S क्या बनेगा, एस स्क्योर। तो ये डिवाइड में हमने क्या लिख दिया, एस स्क्योर। तो ये आ गया इसका आंसर। देखिए 10 में से 25 करेंगे तो आएगा 15। अब बड़ी रकम के साथ माइनस है तो इसलिए यहाँ पर भी हमने क्या लिख दिया, माइनस लिया। आपको यूनिट में कन्फ्यूज़न नहीं होना, अगर आपको ये नहीं समझ में आता कैसे लिखने हैं तो सिंपल ACCELERATION है तो लास्ट पे आपको ये वाले यूनिट लिख देने, ठीक है। तो ये जो ACCELERATION हो रही थी ये एक्चुअल में क्या हो रही है, यहाँ पर रिटार्डेशन हो रही है, ACCELERATION नहीं हम कहेंगे। यहाँ पर क्या हो रहा है ये, क्योंकि ACCELERATION क्या आ गई, नेगेटिव आ गई। जब ACCELERATION नेगेटिव आ जाए तो हम क्या बोलते हैं, ये क्या हुआ यहाँ पर हमारे पास रिटार्डेशन हुआ।